वीत्रा ग्रूप पावनपद के प्रत्याशियों पावनपद के प्रेमियों हमारी पंच बहाव पर चर्चा चल रही है जिसमें आप्षमिक तथा क्षाईक भाव पर हमारी चर्चा पूर्ण हुई क्षाई आप्षमिक भाव पर हमने चर्चा प्रारम की थी जिसमें प्रत्म साथ भाव पर हमारी चर्चा चल रही है पर्थम चार भाव मतिग्यान, शुतग्यान, अवदिग्यान, मनहपर्यग्यान और फिर तीन अग्यान, कुमतिग्यान, कुशुतग्यान और कुअवदिग्यान इस पर भी खुला साहम कर चुके है कि अग्यान दो दफे आता है त्रेपन भावों में दो बारा ग्यान आएगा ये एक शावप्षमे का ग्यान मिथ्या दृष्टियों का ग्यान है विप्रीद ग्यान वस्तू सुरुप संबन्दी ओय अथार्त ग्यान काईदे से ग्यान तो सम्मेक मिथ्या होता ही नहीं है मिथ्यत्व की उपादी से ग्यान मिथ्य ग्यान नाम पाता है और सम्मेक्त्व की उपादी से ग्यान सम्मेक ग्यान नाम पाता है इसलिए खरेखर ग्यान से ना बंद होता है ग्यान से ना मुक्ति होती है क्योंकि ग्यान तो स्वभाव है यदि स्वभाव बंधन का कारण होने लग जाए तो कौन जीव मुक्त होगा और यदि स्वभाव ही बंधन का कारण होने लग जाए तो कौन जीव मुक्त होगा और यदि स्वभाव ही मुक्ती का कारण हो जाए तो कोई जीव सांसार में रहेगा क्यों इसलिए अभव्य नाम की कोई चीज भी ने रहेगे अरे सांसारी नाम की ही चीज ने रहेगे आप समझ रहे हैं मेरे बात को इसलिए स्वभाव ना मुक्ति का कारण ना बंद का कारण लेकिन स्वभाव का सदूपयोग वह मुक्ति का कारण स्वभाव का दुरूपयोग वह सांसार का कारण और स्वभाव का उपयोग मतलब सम्यक दर्शन, सम्यक ज्यान, सम्यक चारित्र और सम्यक का और स्वभाव का दुरूपयोग उसका लक्ष नहीं करना आर्थात मिध्य दर्शन, मिध्य ग्यान, मिध्य चारित्र पर का लक्ष करना वह सांसार का मार्ग है हमने आपको ख्याल में होगा तत्वार सूत्र के दूसरे अध्य का आठवा सूत्र बताएंगे कोई उप्योगो लक्षणम यह सूत्र है लक्षन किसको बनाया उप्योग मतलब ग्यान दर्शन के व्यापर को उप्योग कहते है धियान रखना उप्योग के बारह बेहदों में से किसी एक भी बेहद को लक्षन नहीं बनाया उप्योग को लक्षन बना रहे है मति ग्यान, सुत ग्यान, अवदि ग्यान, मनपर्य ग्यान, अत्वा केवल ग्यान इनको लक्षन नहीं बनाया हमने देखा ता लक्षन लक्षन अभास टॉपिक में आपको याद आ रहा है सुताओधी ग्यान मनपर्य ग्यान बनाते तो केवलियों में घटित नहीं होता यदि लक्षन केवल ग्यान बनाते तो छदमस्तों में घटित नहीं होता लक्षन तो वह होता है जो सभी प्रकर से लक्ष में पाये जाए और लक्ष में ना पाये जाए तो लक्षन बनाये था उपयोग, जो सभी जिवों में पाए जाए, मति ज्ञान उपयोग नहीं, बस ज्ञान उपयोग, ये लक्षन बनाये था, दर्शन उपयोग और ज्ञान उपयोग, और मैंने तब भी कहा था आपको, इन बारह को कहेंगे विशेश, बारह को क्या कहेंगे, विशेश, और सामन सामन्य कितने हो जाएंगे, सामन्य कितने होंगे, बोलिये कोई, विशेश कितने, बाराइद, सामन्य कितने, सामन्य बहुत सरल है, आठ ग्यान उप्योग है, वे ग्यान उप्योग के भेद है, और चार दर्शन उप्योग है, वे दर्शन उप्योग के भेद है, चक्षू अचक्षू अवदी मनपर और केवल दर्शन वरन केवल दर्शन ये दर्शन उप्योग के बेद है और मती सुरुत अवदी मनपर ये केवल ग्यान और कुमती कुसुरुत कुवदी ग्यान ये आठो ग्यान ग्यान उप्योग के बेद है सामन्य से ग्यान उपयोग और दर्शन उपयोगे दो उपयोग है अब समझ में आ रहे हैं सामन्य और विशेश धियान रखना एक ही परियाए में हम सामन्य अंच और विशेश अंच इनको मुख्योगोन करके देख रहे हैं आप लोग समझ रहे हैं मेरी बात को प्रॉपरली कौन समझ रहे हैं मेरी बात को हाथ उपर करें ठीक है अभी अभी चर्चा करूंगा और भी मैं देखो आप सब में कुछ समान पना है क्या समान पना है आप मंगलार्तियों बहुत अच्छा और आप में विशेश पना क्या है विशेश पना ये है ये तो परांत की आपक्षा विशेश पना बोल सकेंगे आपके स्कूल के रिजल्ट की आपक्षा से हम विशेश पना कह सकेंगे विशेश पना आपके हाइट वाइस कह सकेंगे आपके कॉंपलेक्शन की तरफ से कह सकेंगे और और धरम प्रियता की तरब से कह सकेंगे हलाज की दरम प्रियता की आक्षा से तो समानता पड़ेगी लेकिन अंदर का रुज्भान उसमें अंतर पड़ेगा मुझे क्या कहना है आप सब में एक सामन्ने भी तत्व है और आप सब में विशेश भी तत्व है ठीक है? विशेश तत्व देखेंगे तो जितनी विक्तिया है उतने तत्व है विशेशता और सामन्नेता यदि लगाए यदि सामन्नेता लगाए तो सब में सामानता तो एक ही बात की पड़ेगी आप समझदे रहें मुझे? मुझे क्या कहना अभी? उपयोग को यदि विशेश भूप से करे तो कितने उपयोग हो जाएंगे? 12 और यदि सामन्ने भूप से करते तो कितने हो जाएंगे? 12 इसलिए आचारेदेव ने जगह जगह क्या? किया आचारे देव ने जग जग ऐसा प्रवचंसार की टीका जहां पर प्रारम हुई है तो वहाँ पर टीका में अमर्चंद्रा आचारे देव ने अपना परीचे देते समय ऐसा दिया यह दर्शन ग्यान सामन्य सुरूप मैं क्या क्या दिया उन्होंने परीचे आईसा क्यों पर इचाहिदिया? क्योंकि लक्षण, क्योंकि दर्षण ग्यान विशेष को यह दिमुख्य करते, तो क्या पत्तियाती वो स्थाई भाव नहीं है? ग्यान दर्षण की विशेषता, बारा उपयोग में से कोई भी उपयोग अनादी निधन नहीं है, कोई उपयोग तो अनादी है, दस उपयोग, और कोई उपयोग तो अनन्त है, दो उपयोग, आप समझ रहे मेरी बात को, अनादी निधन कोई उपयोग नहीं है, अनादी नि क्या बनाया? उपयोगो लक्षनम जो समय पाया जाए उपयोग, ज्ञान दर्शन को उर्दो किया अभी मेरा ये प्रशन है ये लक्षन रहता कहा है किसमे से प्राप्त होगा? आलग सा कोई जानना मात्र कही पाया जाएगा क्या? तो हमने जो वर्तमान हमारा कुमति ग्यान है मित्या दृष्टी ने क्या क्या जैसे गरंथ में ऐसा पड़ा उप्योग लक्षनम मात्र जानना मेरा काम क्या अपना काम क्या कहा मात्र जानना मात्र जानना मात्र मतलब क्या लेना मात्र मतलब कैसा जानता है और किसको जानता है इसको किया गौन, कितने बातों को गौन कर रहे हम कैसा जानता में क्या क्या आएगा प्रत्यक्ष परुक्ष और किसको जानता में क्या आएगा कौन से दर्वे को जानता है पुद्गल जानता है, जीव जानता है मुर्टिक, मुर्टिक, छेदरव, किसको, विशे, तो कहे रहे उसको करो, गौन, किसको जानता है, कितना जानता है, इसको करो, कैसे जानता है, इसको करो, गौन, और मुक्य किसको किया, जानना मात्र, इसलिए हमने तुति में क्या बोला, मात्र जानना मेरा काम, मात्र मतलब जानना अनली, उतना देखो, उसी फैक्टर को मुख्यो करो, समर्पित को जानता है, कि आर्पित को जानता है, कि अक्षत को जानता है, कि एतुशार को करो, गौन, जानता है ना कम हो गया, कोई अंधा, उसको आपरेशन हो गया, चिलाती चिलाती एक जन बाहर के आएगा, दोड़ता बोलेगा वो क्या क्या दोड़ता बोलेगा क्या उसको चार दिखने लगए उसको चार दिखने लगए नहीं जिसको चार दिख सकता है उसको पाच भी तो दिख सकता है तो सामने क्यों नहीं बोलता उसको दिखने लगए क्योंकि चार दिखने लग गए में क्या दिक्कत है फिर पाज दिखेगा कि नहीं दिखेगा नहीं समझ से खड़ी होगी तो विशेश को लाओ मत ना उसको दिखने लग गए और यह भी कहे यदि हाँ उसको दिन में दिखने लग गए दिन में दिखने लग गए तो नहीं लोग होते हैं ऐसे बहुत, नाइट ब्लैंडनेस, मेरे मित्र को एक नाइट ब्लैंडनेस था, जैसे सुर्यस्त होने लगता था, उसका अंदर कभी बत्ती बुच जाती थी, वो कुछ नहीं जानता था, फिर एक ही जग बढ़ जाता था, मेरे और एक दोस्त है, उनको एक ऐस उसका जो कलर बॉक्स था अंदर का वो खतम हो गया कलर, टूब कलर्स, तो उसको ब्लैक और वाइट इतनी टीवी है उसके पास, कोई कलर नहीं, होता है बहुत सारी बिमारे होते हैं, अब वो यह दि कहने लग जा, दिन में जानने लग गया, तो दिक्कत खड़ी होगी ना तो फिर रात में जानेगा की नहीं जानेगा, अरे जानने लगा इतना बोलना, आखों का काम क्या है, देखना, हम कहते क्या, वो इसको देखना, उसको देखना, उसको उसको करो गौन, देखना मातर, इसको करो उर्दुआ, तीक है, उसको कोई पक्षपात नहीं है, जो साम ने आएगा उसको देखेगा वो किसको देखेगा अगनी किसको जलाएगी जलाएगी लिकडी को जलाएगी क्या पेट्रल को जलाएगी क्या जलाएगी बस तुम तुमारा हाट डालो तो उसको भी जलाएगी अब भी देख लो तुम चाहो तो समझ में आ गया मैंने जोर क्यो अब भी चल रहा है, कुमती ग्यान कुशृति ग्यान, इसी मैंसे जानना मात्र, उसको करो उर्ध्व, उर्ध्व मतलब मुख्य, उसको मुख्य करके जानता है, बस इसको करो मुख्य, अभी देखिए थोड़ा सा, दो पक्षिस में खड़े करूँगा मैं, तो किसी आपक्ष निर्पेक्ष हो उसे पारिनामिक भाव कहते है क्या कहा आई यह तो यह कैसा दिखेगा सफित कपड़ा लाल वो बुजाकर हमने नीला फोकस लगाया नाटकों में होता है ना नीचे मंछ पर पात्रों पर फोकस मारते हैं तो उस पर परपल फोकस लगाया वो कैसे दिखने लग गया परपल जैसा फोकस लगा वैसे दिखने लग गया तो ये चार प्रकर की फोकस है कौन-कौन से चार प्रकर की फोकस है उदय उप्षम ख्षय शोप्षम और उदय चार फोकस लगे है हम ये पुछते है वो जो सामने पात्रक खड़ा है वो पात्रक कैसा दिख रहा है जब यह फोकस चलेगा तो यह दिखेगा ऐसा दोनों फोकस दिखेंगे तो दो रूप दिखने लगएगा लेकिन उसका परीच है सबसे निर्पेक्ष देना हो तो क्या कहना पड़ेगा उसने कौन सा शर्ट पहना है सफेद पिर यह नहीं बोलेंगे यह ब्लू कलर का रेड कलर का डा वो तो दिख रहा था लेकिन मूल उसके सुरूप के समीब जाकर देखो तो सफेद ही शर्ट है मैंने यह उदरन क्यों दिया मेरा देखो मुझे आज यह लगा कि और थोड़ा सो खुला सा इस बात पर किया जा जो जानना मातर चल रहा है जानना जानना वो अलग सा तो नहीं पाया जाता कही वो जो कुमती कुसरुतिग्यान है उसी में से हमको जानना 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 को मुख्य करना है अब जानना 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 यह कुन से भाव में आएगा कुमती ग्यान कुमती ग्यान और कुसरुतिग्यान अथो मती ग्यान और सुरुतिग्यान यह तो जाएगा एक शाप शमिक भाव में लेकिन जानना जानना मातर किस में जाएगा जानना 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 किसी कर्म सापिक्ष है? स्वभाव का अंश है क्या कहा मैंने? स्वभाव का अंश है वो वो किसी की बदोलत नहीं है देखो वो उस स्क्रीन को जान रहा है ये तो किसी की बदोलत से जान रहा है देखो देहन से सुनो देखो ये रुमाल को जान रहा है क्यों जान रहा है मालून रुमाल आवरण कर्म का उसको क्षेप्षम हुगा है कौन सा क्षेप्षम ये रुमाल को क्यों जान रहा है रुमाल आवरण कर्म का क्षेप्षम हुगा ना आपको ऐसा पंचेज धही ने लिखा कि तदावरन कर्म का क्षवप्षम ऐसा नया क्षवप्षम को गष्टित किया तदावरन कि एक एक वस्तु जो हमारे ग्यान का विशे बन रही है न उस संबंद्यावरन को हटे तब यू उस्तु का ग्यान हो और उसी प्रकर हमको अत्मनुभो कब होगा क्षवप्षम की छोड़ दो थोड़ी देर के लिए आप सब समझ रहे मेरी बात को मुझे क्या कहना है मुझे तो ये कहना है अभी कि ये मतियान मतियान जानना जानना है इसको हम कौन से बहुमें डाले यदि पारिणामिक भाव में डाले तो अपेक्षा क्या लगाने पड़ी कि वहापर क्योंकि निर्पेक्ष था रुमाल को क्यों जानता है इसमें तो अपेक्षा पड़ेगी लेकिन क्यों जानता है इसमें क्यों अपेक्षा पड़ेगी या पिक्षा पढ़ गी लकडी को जला है पिक्षा बोलो लकडी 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 लेकिन वो उश्न है पिक्षा बोलो अभी इसमें पिक्षा क्या बोले स्वभाव अतर्क गोचरा स्वभाव में तर्क नहीं होता स्वभाव में कोई कारण नहीं होता स्वभाव में कोई निमित नहीं होता समझ रहे हैं आप सब तो स्वभाव तो by nature अना दी निदन वाईसा ही है स्वरुप को किस ने बनाया एई समझते हों आप सब क्या कह रहा था मैं जो जानना जानना है वो परिनामिक भाव में भी आ सकता है निर्पेक्षता को देखो यह दी तो by nature स्वभाव काश देखो तो परिनामिक भाव है लेकिन परिनामिक भाव धुरूर रहता है और यह तो जानना जानना हो रहा है तो जानना जानना पना ऐसा ले लो आप जानना जानना पना आप कहते ही वो ग्यान गुन सामने दिखे बगर रहेगा ने तो जानना जानना मतलब एक कौन से गुन का काम ग्यान गुन का तो पारिणामिक भाव जब आपन कहेंगे जानना जानना को तो ग्यान गुन में ही आकर रहे जाएगा और ग्यान गुन भी पुरा पुना वो अनन्ट गुनों का सम्दाई दुरू ही अर्दो होगा इसका मतलब जब भी हम पारिणामिक भाव कहते हैं जानना जानना को वो बात अन्तव गतव कहा तक चली जाएगी दुरू तक चली जाएगी और हम इसी जानने जानने को वरतमान में क्षाइब शमिक भाव भी कह सकते हैं कैसे कह सकते हैं क्षाइब शमिक भाव जानने जानने को क्योंकि इसी कुमती शुरुत में से वो जानने जानने को मुख्य किया न हमने हलाकि ये है तो क्षाइब शमिक, भाव का ही एंच वो इस नियाय से उसको क्षाइब शमिक, भाव भी कह सकते है लेकिन फिर भगवान का जो केवल ग्यान है उसका जानना-जानना मुख्य करेंगे तो वो किस में जाएगा पिर कतन्चित पारिनामिक भाव और कतन्चित क्षाइक भाव में जाएगा कितने जन्बात को समझ रहे हैं क्योंकि जानना जानना अलग सा तो नहीं कहीं पाये जाता वो जो हमारा कुमती ग्याने उसी में सो आतों आपन छाट कर मातर जानना को अनुभव कर रहे है मातर जानना मेरा काम तो वो पारिनामिक भाव का अंशे है वो और इसी माध्यम से हम धुरू की तरफ बढ़ सकते है आप समझ में आगए क्या कहा मंगलार्ती है हमें यदि एकता से जीना है तो हमें क्या करना पड़ेगा ये MP का है, ये UP का है, महराष्ट का है मत करवाई से लड़ाई तो अरे ये भी मंगलार्ती समानता को देखेंगे तो जगड़ा नहीं पड़ जाएगा तो जानना विशेस्ता से हटेंगे जानना जानना मुख्य करेंगे तो द्रू की तरफ जाने में आपको क्या होगी? सफलता मिलेगी सरलता हो जाएगी आप समझ रहें इतनी बात को आगे अब मैं क्या करो, जो जानना जानना हो रहा है उसको किस में लगाओगे तो आबादी होगी? उसको त्रिकाली धुरू में, पुंची में लगाओगे पंप नाम के एक कन्नड कवी हुए है पंप उन्होंने बहुत सुन्दर एक कहानी लिखी है मैं आपको कहानी बताओगा एक बार जल की बुन्द आइसा नहीं कहकर हम सी दोर पीछे चले बादल थे बहुत बादल चाये थे बादल में से बादल मतलब क्या होता है वो सब? बादल मतलब होता क्या है वो सब? पानी ही तो होता है पानी होता है पानी में से एक बुन्द कि कुछे मन मुटाओ हो गया नोक जोक हो गई लड़ाई हो गई बचे हुए बादल के साथ तो बुंद बोली ये मैं चली बुंद क्या बोली चली मैं मुझे ने रहना भी आपर तो बादल बाकी के आने जल बिंदो ने हलों कि वो बिंद। नहीं थे वो सब पानी के समुहू रूप थे आप सब समझ रहें मेरे बात को वे अलग अलग बिंदू भी बिंदू संगया नहीं पाएंगे वे समू संगया ही पाएंगे नदी संगया ही नदी तो नहीं कहेंगे उसको बादल संगया ही पाएंगे ठीक है? हाला कि सबी बुंद का समूँ एक नदी है मान के चलो एक बुंद उटाए तबी तो बुंद कहते है उसको और बाकी जो है उसको नदी कहेंगे ना हरे एक बुंद को नदी संगे है न वहाँ पर क्योंकि आलग आलग सी तो है नहीं कोई कठिन पढ़ रहे समझने को नहीं पढ़ रहे उसने बोल हमें तो यह चली उसको बहुत समझाए घर वालों ने तुम क्या जाएगी क्या करेगी तुम मत जाओ थोड़ी थोड़ी बात पर हम तुमारे भलाई के लिए कह रहे ने यह हम जा रहे हम करते हैं ना ऐसा बहुत घर पर हमरे मन विरुद्द कुछ हुआ तो हम भी जिद करते हैं हम उतरू हो जाते हैं और हम भी क्या कही देते हैं घर पर क्या कही देते हैं हम घर पर हम जा रहे घर छोड़के कुन कुन बोलता है घर पर ऐसा कोई बोलता है क्या यह जा रहे फिर हम जा रहे हमारे बात नहीं कोई मान रहे फिर हम जा रहे हम जा रहे और मेरे यह प्रशने है गरवालों ने बहुत कहा अरे भाई और तुम नहीं चाहिए को जा रहा हुं जाके हम करेंगे कों कौुछ पूस्ता है हमघने मैं पर और कंजाए हैं आज रात में रेल वी št्पेशन अधर भी खड़े रहे बस्ठी । पर भी खड़े रहे है तो पूलिस डंडे लगा कि अंदर ले जाएंगे तो हम एक शेकंड भी करें रुक नहीं सकते आज और पूलिस ने लेके जाएगी तो आकर गुंडे लेके जाएंगे दोनों में से कुछ हो नहीं है तो घर से दूर कहा जाओ गया जलकी बूंद को बहुत समझाए तो मत जाओ मुझे याद आता है मैं भी छोटा था ना माँ उसी अगरे के आजाता तो कुछ थोड़ा हो जाता था तो मैं भी रूट कर चला जाता था थोड़े अंतर पर वहाँ पर बस्टॉप था एक तो वहाँ पर जाकर बैट जाता था जाना है नहीं कहीं मुझे पैसा ही नहीं नहीं पता है कहा जाना बहुत छोटा था तो वह आ जात ले जाएगा उनके माते पड़ेगा सब पूरा ठपा बूंद आगे बड़ी लेकिन जो ही बूंद आगे बड़ी जो ही मैं कभी बस्टॉप पर जाकर बैटता था और कोई भेहने का अदमी आता था तो डरता थो बहुत था मैं गभी सबस था ददी ये उठा के तो ने लेके जाएगा और मुझे जितने मोटा अढमी आए है और कोई जोहले वाला आडमी आए है तो मिझे लगता दी ये मुझे जोहले में तो ने डाल देगा इसके और उठा के तो ने ले जाएगा तो अंदर से तो बहुत ड़र रहा था और बाहर से क्या करता था जाã, मुझे ने आना जाब मुझे ने आना कर पर वो जल की भूंद की भी आईसी ही दषया हुई जो घर से तो निकली और आगे बढ़ते हूँ उसको समझ में आ गया खत्रा है खत्रा है पूरा अब हम पीछे कहा हम उड़े बहुत बादलों ने आवाज लगाई पीछा नहीं किया आवाज ही लगाई और जो ही बुंद और आगे और आगे बड़ी तो समस्य बल्वती हुई क्या बल्वती हुई अभी उनकी धुनी भी खत्म हो गई आजाओ आजाओ लोटके तो जल के बुंद ने यह सोचा लोटकर तो नहीं जाएंगे अभी नाक कड़ जाएगे हमारे आपका नाम क्या है ये कांच आपका थोड़ा ध्यान कम रहता है क्यों लोटकर जाएंगे तो क्या होगा अक्षर ना कड़ जाएगी फिर क्योंकि हम कितने इससे बाहर निकल कर आएथे ये हम जा रहे दे हमें किसी गया शक्ता ने और एकनम टॉटाए टॉटाए फिश हो जाएगा अभी तो कही के कही के ने रहेंगे जो होगा सो होगा पीछे ने मुड़ेंगे तो कोई ने पूछेगा फिर कहेंगे ये दस दस बार जाता गर के बार ये कोई इसमें कोई दम नहीं है फिर दुस्री बार दमकी भी देंगे ना अमर कुछ नहीं चलेगे तो जो ही जल की बुंद वो आगे बढ़ी तो उसने सोचा पीछे ने मुन्द आप जाएंगे कहा तो उसने दूर से देखा एक चौके में रोसोई घर में रोसोई बन रही थी तवा था गरम गरम तो उसने सोचा वाट अन आइडिया क्यों? अब भी हम जाकर अभी तवे पर गिर जाते है तो एकदम जो आवज होगी न उसकी इवापोरेट हो जाएगे न पानी तो उसके माद्दम से जितने पाच्छे जन बैटे न भोजन करने एकदम मैं सब का ध्याना करशित कर लूँगी ये मैं भी कुछ कम नहीं हो मुझे देख देखकर कितने जन प्रभावित हो जाएंगे मुझे मुझे देखने के लिए कितने जनों का आनन्द आएगा ये मैं चली मुझे पुछने वाले के कोई नहीं है क्या? अभी पता चलेगा जो ही आगे बड़ी तवे पर गिरने को हुई भुन्ने सोचा बात तो सत्य है हम पाच्छे जनों को तो आकरशित कर पाएंगे लेकिन क्षनार्द के लिए और फिर हमारा क्या होगा? इसका आउटपुट क्या है? सर्वविनास सर्वविनास की जोखिम पर किसी को शनार्द के लिए सुखी करना? नहीं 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 हम हमारे जिवन हावन नहीं होने देंगे खत्मी हो जाएगे न हमारे जिवन दुसरों को राजी करने के चक्कर में हम मर जाए एक किसने सिखाया है? ने ये ये ने करेंगे नहीं कुछ उप़ाई पीच्छारें कॉपरे में रहते हैं बड़े बड़े शेरों में पूना में वगरे सिटिज में आप देछेंगे हजर लोग सुबह सुबह मॉर्णिग वाक के लिए निकलते शेरों के लिए दिया हाथ में तो एक जन भी नहीं निकलता, उनको आवशकता भी नहीं है शेरों में निकल लेते हैं, क्योंकि उनको आवशकता है दिन दिन बर बैट बैट के वो पेटो राम बाहर आ रहा है उनका पेटो राम समझते हो? और कि रहे सुबह सुबह जो ये घुमने निकलते है बाहर लोग वो आते जाते जो फूल देखते है फूल उस फूल पर जो जल की बुंद है वो मुती की बांती चमकती है बहुत सुन्दर लगता देखने में आपने कहीं देखे हूंगे फोटोस वगर है तो वहाँ पर फूल रहते है फूल पर एक थोड़े से ड्रॉपस रहते है डूल ड्रॉपस डूल ड्रॉपस कहेंगे उसको पानी की बुंद तो कि रहे आह ये कोई उपाए हो गया अब मैं पाच्छे जन को नहीं हज़रों को अकरशित करूगी हज़रों को ये मैं चली क्या समझते हो आप हमको कोई पूछता नहीं ये समझते हो आप अरे मैं कभी नहीं आँगी लोटकर आप लोगों के पास ये मैं चली अपना करियर बनाने जो ही आगे बड़ी उसने सोचा जल कि वो फूल पर बैटने के पहले हाँ मोका तो बहुत अच्छा है हजर लोगों को आकरिशित करेंगे लेकिन उसने सोचा लेकिन हाओ लाँग कब तक ये काम चलेगा अbी सुबह के छे बजे है साथ बजेंगे आर्ट बजेंगे नव बजेंगे 11 भी बजेंगे, 12 भी बजेंगे, एक भी बज़ेगा मेरा आस्ति तो थोड़ी रहे गा तब तक आ कि सूरी की धूप कड़कड़ाती धूप आएगी ना बास्किंग, सन बास्किंग और ऐसे स्कौर्चिंध लाइट में, हिट में मेरे तो कोई ठिकाना नहीं होगा मैं तो हवा हो जाओगी ओह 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 इसमें भी मेरे सर्वविनास की किमत है किमत लागाने पड़ेगी मरूंगी तो मैं उसमें एक सेकंड में मरना था और इसमें तिन चार गंटे में मरूंगी उसमें पाच जनों को राजी रख रही थी यापर हजर जनों को लेकिन सर्वविनास्तो अटल है इसमें भी पाच चे गंटे के बाद करेंगे क्या नहीं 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 हम हमरे नाक नहीं कटने देंगे फिर वे लोग क्या सोचेंगे वे लोग यही सोचेंगे न बस कुछ ने कर पाया अपने दम पर चार पच गंट में समाप्त अच्छा था आपने पास रहता तो नहीं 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 यह ठीक नहीं है क्या करें तो फिर उसने सोचा हाँ वो स्वाती नक्षत्र के काल में किसी सीप में मैं जाकर गिर जाओंगी हाँ यह कोई बात है सीप सीप मोती मोती बनता है स्वाती नक्षत्र में जब भी पानी गिरता है न उसमें तो उसी का मोती बन जाता है स्वाती नक्षत्र में गिरना चाहिए सीप में गिरना चाहिए सीप को मुँ बराबरा ऐसा हो ए दो इंद्री जीव ना अक्षट दो इंद्री जीव उसमें वो पानी की बुंदाई गे तो मोती बन जाएगो जीव है मोती जीव अभी चर्णान्योक की चर्चा नहीं करनी है हलाकि इसलिए हम मोती को भी नहीं पहनते हैं प्रयोक नहीं करते हैं क्योंकि वो है सबत दातों से बना शरीर है पूरा खुन हड़ी आदी जब चर्वी मान सब है उसमें आहा हा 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 मैं मोती बन जाओंगी पिर देखो मेरा कमाल कोरोडो अरबों में मेरा सावदा होता चलेगा थोड़ी चार-पाच घंटे के लिए थोड़ी पीडी दर पीडी कंट का हार कंट का मनी बन कर कदाचित राजा के मुकट में चली जाओ कहना ही क्या मेरा मेरी तो लाइफ बदल जाईगी समझ में आएगा परन्तु परन्तु एक रिस्क तो है कीमत है बहुत बड़ी आकरशन भी बहुत है लोग कितने दूर दूर से आएंगे देखने बात तो सही है परन्तु यदी में किसी वईद्दे के हाथ में गई तो एक-एक मुरिजों को चकाता रहेगा रोग को ठीक करने के नाम पर क्या जिंदगी है चांदी कि ब्हस्मो बनाकर कोई सेंस नही है ओँ मैं क्या करूँ कुछ समझ मי नहीं आ रहा है किम करतब के मुड उसके दशा हो गई मैं क्या करूँ समझ में के नहीं नहीं उन्तो तो गटवा उसने जहाँ पर भी आख उटा कर दे की उसको अपना सर्वविनाशी दिखने लग गया लेकिन अभी मूँ लेकर लोट कर जाए कैसे अपनी इज़त चली जाएगी ना कर जाएगी क्या किया जाए जितने में मैं जब बाहर निकलता था तो फिर मैं एक आइडिया करता था तो फिर दौगंटें होगे कोई लेने नहीं आये न मुझे तो मैं करता था अपने घर पर फून मैं घर पर फून करके कहता था मैं उसे बाहर निकल कर आया हूँ अャप कहना नहीं उनको मुझे लेने को आओ यह मैंने क्यूं कहा उनको ताकि वो बोले जल्दी अरे जाओ तुम जाओ उसकी गलती होगे जाओ और वो फिर मनाने आये हमको मतलब ऐसे नहीं आईसे नहीं और ऐसे खराना डारेक्ली नहीं डारेक्ली और फिर वो लेने आएंगे तब भी हम क्या कहेंगे अब आ गए आकर ठीका ने तुम्हारे उसी प्रकर जल की बुनने भी ये सोचा हम लोटके क्यों जाए बादल की तरफ लेकिन उसने समझदारी का एक काम किया क्यों क्या ही आच्छा हो कि हम ये जो सागर है इस सागर का एक अंग बन जाए तो सागर में समाइथ हो गई अब मेरा ये प्रशने है अब उसका सर्वविनास कब होगा कब होगा कभी नहीं होगा क्योंकि वो भूंद नहीं अभी सागर हो गई है तीन कल में उसका आभ हो नहीं होगा ठीक है और सुन्दर सुन्दर पुवित्र पुवित्र नदिया जहापर आकर मिलती है जहापर आकर सलूट करेगे हमको कैसी होगी हमारे दिब्रता कभी भी नाश नहीं होगा हमारा और इस समुद्र के निमित से जब गर्मी चाएगी हमको फिर ये समुद्र हमको फिर हमारे घर बादल की तरफ ले जाएगा समझ मैं? ससमान नास नहीं होगा अब हमारा यह हो गया उधरन, पंप कभी ने उधरन दिया सिध्धान्त में कौन गटित करके दिखाएगा? मुझे गटित करके दिखाना पड़ेगा इतना ही लंबा सिध्धान्त सुनिए वर्तने वाली जो ग्यान की पर्या है उसने ग्यान की पर्या ने सोचा कि आत्मा से विमुक्त पहले ही हो गई इसमें उधरन में आईसा समझना उधरन तो एक देशी है उधारण में तो पहले वो बादल में थी भूंद लेकिन सिद्धान्त में तो ऐसा समझना कि ये ग्यान तो अनादी काल से विमुक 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 ही है आत्मा से आज तक आत्मा को प्रेम भरी दृष्टी से इस वर्तने वाली ग्यान पर ये ने देखा ही नहीं है कभी अपने में अपना पन लाया ही नहीं है अपनी वस्तु को अपना माना ही नहीं है पर कि वस्तु में ही ताग जाक की है जैसे पंगत में जाते हैं और कोई बहुत दिन का भूका प्यासा हो वो दूसरों की थाली की तरफ निहारता रहता है तो उसको कहते हैं तो क्यों चिंता करता है तुमारे भी थाली में आएगा तो यहावा मत ताक और थाली अपनी भरी हो फिर भी यहावा देखे उसको क्या कहें क्या कहें उसको ये तु भिकारी है क्या तु खाओ ना तुमारे मुझे सामने जो है ये समझ में आ रहा है आपको आना दिकाल से क्या क्या इस ग्यान की परियाने पराई वस्तुमें ही दृष्टी दोड़ाई है तो उसने क्या चाहा पहले मैं कुछ ऐसा करूँ जिससे किसी को आकरशित करके दिखाओ तो उस वर्तने वाली ग्यान की परियाने सोचा क्यों न हम विशे कशय रूप प्रवर्ते उससे क्या होगा अरे आनन्द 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 लेकिन वाट बेनिफिट वाट गेन क्या लाब होगा कशय में अपना जीवन हवन ही हो जाएगा न जुलस जुलस कर समझ रहे हैं तृष्णा नागिन जो जो डंके लहर जहर की आवे और बोला अगे क्या भोगे भोग मै चक्रीपद पाए निरंतर भोगे भोग घनेरे तो भी तनिक भहे नहीं पूरण भोग मनो रथ मेरे कितनी बार चक्री हुआ क्या बोला मैंने अभी कितनी बार चक्री हुआ और भोग निरंतर कितने भोग भोगे, मैं चक्रीपद पाए निरंतर भोगे भोग घने रे तो भी तनिक भे नहीं पूरण भोग मनोरत मेरे ओ, क्या होगा इसमें क्या होगा इस दल दल में फसने से छोड़ो नहीं उलजेंगे आपने विशय कशय की थोड़ी सी बातों में हम अपने ग्यान को नहीं लगाएंगे फिर इस ग्यान ने सोचा कुछ सक्री है, क्रियेटिव वर्क हो क्रियेटिव वर्क हो तो क्या क्या जाए मैं इंजिनेरिंग, मेडिकल ऐसे कुछ कर रहा हूँ कहा फिल्म इंडस्ट्र में हम हमरे जीवन का हवन करें कहा मॉडिलिंग में हम हमरे जीवन का हवन करें तुशार, कहा ऐसे हेर स्टैल्स में ऐसे ऐसे फैशन बाजी में हम हमरे जीवन का हवन करें अभी बंद कर दिया क्या? क्या भी भी रोच करते? क्या करते? किया बोलो मेने विशे कष़य में हम अपनी जिवन को नहीं लगएंगे यह फलतु काम वे लगएंगे हम हमारे जिवन को पोलिटिक्स में जाना इसमें जाना अरे छोड़ो यह रणनी तिया छोड़ो नर्केशरी राजेशरी ते नर्केशरी नरग गामी कोई परिणाम क्यों करना किच किच का नहीं करना हम कोई काम मैंने आप भी बोला वो ये शेलेंदर का भाई आया था थोड़े दिन पहले शेलेंदर का भूपेंदर का भाई आया था पता है आपको शिबिर के टाइम में नहीं पता है तो वो होने जारे पुलिस इंस्पेक्टर हो अगर जो भी मैंने उसको बोला है तुम एक दंदा मत करो तुम जिसमें अपने को हाथ में बंदुक लेनी पड़े ये रात दिन एक करना पड़े डाकों के पीछे गुमना पड़े ये नहीं करो ये जीवन आच्छे जीवन जीओ तुम वो कौन देखेगा वो कौन देखेगा कि बात अलग है दुनिया बहुत बड़ी है और नेताई भरस्ट है कौन देखेगा छोड़ो तुमको कौन देखेगा तुमारे उपर आपत्य आएगी और तुम जहाँ पर हो वहाँ पर रहकर खुम देश भक्ति कर सकोगे कभी जीवन में रिश्वत नहीं लेना रिश्वत नहीं देआना इतना करो बहुत बड़ा काम हो गया और तुम यदि दुर्गंद के सेक्टर में जाओगे एक शेत्र में जाओगे, तो तुम्हें भी दूर्गंद के आए बेना रहेगी नहीं जितने भी डॉक्टर होते नया मुल्ला जोर का बांग देता है जितने भी डॉक्टर होते है सबसे पहले यही बहुना भाते है क्या बहुना भाते होंगे सवर निम जाद नहीं समास सेवा 25 वाइस इसे की तो बात ने समास सेवा करनी है हमको हमको एक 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 जन को मरते नहीं देख सकते हम सबको हम इतने हस्पिटल करेंगे फला करेंगे ये करेंगे आदी रात सबको मैं एक सोशल वर्क करना है सोशल वर्क सबी आईसे ही कहते हैं और आईसे डॉक्टर तड़कते हुए माबाब को भी पानी नहीं पिलाते तुम्हें पता है सोशल वर्क का मत करो ढोंग मेरा एक मित्र है दो चार साल बड़ा है विदेश में वो रहता है मेडिकल मुझा भी मिलने आये था वो बोला कि सोशल वर्क करता है मैंने कहा ये ढोंग मत उल्जो अगर तुमारे माबाप परिशान हो रहे मैंने कहा रोग सी पीड़ी थे पानी पिलाने वाला कोई नहीं वहापर जाकर तु सोशल वर्क करता है माबाप को छोड़कर आईसे तो हमारो सोशल वर्क है समझ में आया किसकी पीछे करता होगा क्या माल मैंने तो कहा शेलिंदर भाइटी मैंने कहा मत करे तुम ये काम जीवन हवन नहीं कराना तो क्या कराना अब समझ में आया जैसे जगदिश चंदर बोस ने कुछ किया नएने साइन्टिस्ट्स ने कुछ आविशकार किये शोत खोच की जिसके कारण आज सुईदा हो रही है सबको आईसा कुछ करूँगा जो को एडिसन को कब से आस तक याद कर एए एक फिल्म स्टार को कितने दिन याद किया जाता है कितने दिन याद किया जाता है आरे कचरा ढेर पड़े है एक फिल्म हिट हुई तो उसको सीर पर उठा लेते है और दूसरी फिल्म के बाद उसको पोईरो तले कुछलते है बहुत खराब हालत है फिल्म स्टार्स की क्रिकेटर्स की क्या हालत है सेम जो पीछ पर है जिसका बला है जिसके लाटि उसकी भैस जिसका बला है उसकी प्रसिद्धी है वा सचिन और सचिन चला गाए तो फिर धोनी है फोनी है सब है आके लगए सचिन का के ठपा लगा है कि यहापर समझ गये मैं तो कुछ ऐसा देश के लिए कुछ करके दिखाऊंगा मैं तो साइन्टिस्ट वनूँगा वगयनिक लेकिन ये भी कब तक चलेगा दो ढ़ाई, दो पाच हजार वर्स तक चलेगा ये कौन एडिसन को याद करेगा दो तिन हजार के बाद एक नाम ही तो बस रह जाएगा कोई एडिसन डाड़ी वाला हो गया एक आदमी हम तो बिजली बल्ब जलाओ खेल खत्म छुट्टी कर तो उसने तो कौन सा बल्ब जलाए ता क्या मालम हमने तो आज कितना अदुनी की करना आ गया जगमक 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 कौन पुस्ता एडिसन के बल्ब को समझ मैं आज चुटके बाज़ाओ लाइट चालू हो जाती है तुम कहा जाते हो वहाँ तक स्विच चालू करने रुख जाओ यह नहीं नहीं इसमें भी जिवन हवन नहीं करना चार पाँच हजर साल कोई लाइफ थोड़ी है हाँ समयसार परफचंसार ऐसह कुछ लिखे ग्यान इसमें लगाए ग्यान इसमें लगाए मैं तो शास्त्री करूंगा विद्वान बनुगा ग्यान इसमें लगाए कुन-कुन स्वामी की وाणी दो हज़र वरस आ चारी ए पंच अमकाल कैंते तक बनी रहेगी हम सरी के बराबर उसको प्रसारित करते रहेंगे हाँ ये कोई बात है ये कोई बात है ये जिन्वानी अम्रित रसाल रसिया आओरे सुनवा क्या है वो समय सरस्तुति का प्रारम क्या है संसारी जिवना भाव मरनो टालवा करुना करी सरीता बहावि सुधा थनी प्रभु वीरते संजीवनी शोशाती देखी सरीत ने करुना भी ना प्रदय करी ये मुनी कुंद ने ऐसा किया अमरित चंद्र ने ऐसा किया ये कोई जीवन है ये कोई जीवन है तो ग्यान ने ये सोचा कि हम तो जीवन इसमें लगाएंगे गरंतों का अध्यन करेंगे कराएंगे इसमें पी-एच्डी करेंगे अभी इसमें कोई आपती है इसमें कोई आपती है कि तुशार क्या आपती है बोलो अलाब होगा तो दूसरों को होगा मुझे क्या मिलेगा मेरे तो प्राणान्त होंगे जहां पर भी जन्मूंगा राइट फ्रम एबी सीडी फिर से चालू करना पड़ेगा ये सांसकर नहीं आएगा कुन-कुन सौमी ने जो चारा सी पहुड की रचना की कोई पूरो बहुमें करती है रुची है यह ग्यान यदि ग्यान के सागर में मिल जाए तो यह बुंद नहीं रहेगी क्या हो जाएगी यह भी सागर हो जाएगी और रही है अनंता अनंतकाल यताता शिव परिनाए वह भी सागर होगी निर्मल परियाए वह भी अनंतकाल तक रहेगी समझ में आता है वह लोहा जो परिस को स्पर्श करता है पारस मनी को स्पर्श करता है वह लोहा भी लोहा नहीं रहता वो सोना हो जाता है लेकिन यहाँ पर वो परिस ही हो गया स्वभाव के अनुरूप ही परिया हो गई समझ में आ गया चलू चलू बोलो अच्छा प्रसने कोई ने प्रसने पूछो हाला कि मैंने सुना तो ये है कि वो भी जहिन कवी था जहिन कवी था लेकिन उन्होंने गटित नहीं किया ये सिद्धान सिद्धान तो अपन गटित कर रहे हैं ने अपनी तरफ से ये क्यों गटित कर रहे हैं बतावा बमूल सिद्दान वरतने वाला जो ग्यान है वो कहा पर लगाना हमको बात उसकी चल रहे स्वबाँ मे ये मतीश रूत ग्यान की महिमा लाओ ए भाई ये रोज परशन पूछते है आप परशन पूछते है रोज बीच में श्वब श्वब भाई को क्यों लिखा क्यों लिखा क्योंकि इससे हमारा काम बनने वाला है क्या काम इने इससे हमारा काम होने वाला है ये इसलिए इसको बीचो बीच रखा बीचो बीच किसको रखा जाता है अत्यान तब मौल्लेवान चीज़ को बीचो बीच रखा जाता है बोलिए हम जवारात सौना चांदी लाते नोटों की बंडल लाते कहा रखते है तीजोरी कहा रहती है बीच कमरे में और उसके लिए कितना प्रोटेक्शन है कि नहीं और चपल जूते कहा रखते है और घर में गलती से कोई लेका है तो क्या बोलते है बाहर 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 और अंदर लाने की तो बात ही नहीं और तीजोरी में कोई रखे है तो कहेगे पगला गया क्या ठीक है मौल्लेवान चीज बीचो बीच रहते है ये शावशमिक भाव को बीच में क्यों रखा ये मती सुरुद ग्यान के काल रखा क्योंकि उसका यदि सदुपयोग हो तो पहले दो भाव आएंगे और यदि उसका दुरुपयोग हो तो ये चाउता भाव आने वाला है उसका कौन सा अनंत काल तक अवदेग भाव कौन सा नहीं नहीं क्षावशमिक भाव के अंतरकेत कितने भेव भेध होए साथ इसके आपने हे उपादे और गुणस्थान को भी देख लेए आज आपको हो तो हे उपादे और गुणस्थान देखने है वे ही थे न वे दो पॉइंट जो आपने को हर जगे चर्चा करने ह गुनस्थान और हे उपादे, गुनस्थान देखते हैं, क्या है, तत्व राइट, तत्व देखेंगे, ठीक है, तत्व भी देखेंगे, पहले हे उपादे कोन बताएगा मुझे, देखो सबसे पहले तो एक बात समझना सब, अब बोले चलो हे उपादे, बताओ, तुशार, तुशार, तुम अभी मुझे बहुत दुख है, तुमने आभी बंद नहीं किया हूँ, मैं 11, 12 वालों को भी कोई बात बोलता हूँ, देख लेना उनमें तुरन दुसरे दिन चेंज आ जाता है, तुम इतने छोटे होकर, तुम क्यों गलत रास्ते पर चल रहे हो, मुझे त तुम क्या खाते हैं, और कुछ तो बोलोगे की नहीं, और बोलोगे की नहीं तुम, के ब्रेड बटर पाउ खाते हैं के कुछ, अलू अलू तो रहते हैं नहीं उसमें, बटर, हाँ बोलो, हे उपादे बोलो, चलो, क्या, ऐसा नहीं, एक एक में गटित करके दिखाना पड़ना है अभी आपने को, अभी तक ऐसा नहीं हो रहा था, अभी तक ऐसा नहीं किया था, लेकिन अभी इसमें अलक सा होगा, अलक सा क्यों होगा, इसमें कौन बताएगा, बोलो, क्योंकि इसमें दो दाराई चल रही है जैसे मती ग्यान, सुरुत ग्यान, अओदी ग्यान, मनपरे ग्यान इसको तो कहेंगे एक देश उपादे और कू मती, कू सुरुत, कू अओदी इसको कहेंगे हे, अभी जैसा नहीं चले गई पहले दो भाव में ऐसा नहीं किया था अपने अप्शमिक भाव में तो सभी एक देश उपादे थे चायक बाव सभी पूर्ण उपादे थे इसमें थोड़ी ऐसा है एई आप इसलिए अपने बीच में रख दिया इसको तुम समझ लो अवदेक भाव में भी आईसे दो भेदने आने वाले है कोई है और कोई उपादे सर्वताई है ही है आने वाले लेकिन यहाँ पर कुमती कुसरुत कौवदी इसको डाला है मती सुरुत आउदी मनपर है इसको डाला एक देश उपादे में और एक बात समझ लो सब यह भी उपचार का कतन है कौन बोलेगा उपचार का कतन क्यो है बोलो अब बोलो उपचार का कतन क्यो है उपचार का कतन इसलिए है क्योंकि ग्यान सचमुच सम्यक मित्या नहीं होता ग्यान तो स्वभाव का अंशु होता है क्योंकि बंद में कारण सचमुच कुमति ग्यान नहीं है और मोक्ष का कारण सचमुच सम्यक मति ग्यान नहीं है क्योंकि बंद का कारण तो मित्या दर्शन, अविरती, प्रमान, कशाय, योग ये है बंद का कारण ग्यान और अग्यान मुक्तिबंद के कारण नहीं होते लेकिन उप्चार से कहने में आता है सहचर धर्म के कारण किस प्रकार? जिस प्रकार दस दुर्जनों के साथ एक अच्छा अदमी भी घुमे उसको भी कहेंगे दुर्जन A man is known by the company he keeps समझ मैं आ गया? कबिर का दोहा किसको पता है? वो संग से नहीं पता आपको संग से उसकी केसी की मदबढ़ती है क्या होता है? है न एक कबिर का दोहा भी है बोले बोले नहीं एक उसमें ये है जो संगत करेगा अच्छी जैसे उन्होंने ये उधरन ये दिया है जैसे कोई गुड की संगत कोई कंकड भी करेगा तो वो गुड के भाव बिकेगा जो जिसकी संगत करेगा वो ऐसा ही हो जाएगा ऐसा उन्होंने भाव लिखा है छोड़िये मैं यह क्यों बोल रहता ग्यान ग्यान तो उप्चर से हमने हे उपादे बोला खरे कर वस्तु सुरुप देखो तो हे उपादे उसमें गटित नहीं होगा चलना आगा अभी हमने कितने भावों की चर्चा के अभी तक साथ अभी तत्तो भी गटित करें तो हमारा काम होता चलेगा तत्तो कौन से गटित होंगे इसमें ठीक है मती सुरुत अभी मन पर्या में क्या गटित होगा संबर निर्जरा और कुमती कुशुरुत कुव अभी में आश्रोबन ये भी उप्चार का कथन क्योंकि ग्यान की पर्या है ना ये ठीक है और एक विशेशाद्ध्यत्मिक कथन में करना चाहता हो और यदि मातर जानना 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 मातर ले रहे हो तो इसमें कौन सा तत्तो गटित होगा जानना जानना मातर लेते हो बहुत अच्छा इसमें जीव तत्तो गटित होगा आप सब समझ रहे हो बराबर तो मैं आगे बढ़ू एठीक है अभी क्या देखना है हमको तुशार और क्या बोले थे भेवपादे और तत्व और गुनस्थान देख लिया ना तुरंत दो मिनिट में कुरू पुरा गुनस्थानों को अभी तो दो टाइम चलती नहीं है अपनी गुनस्थान में कैसे लगाएगा, कौन लगाएगा, बताएगा मुझे कोई बोलिया, अमन कोई बताएगा मुझे, मैं बताता हूँ कुमती, कुशुरुत, कुवधी ग्यान ये पहले और दुसरे गुनस्थान में पाए जाते है पहले और दुसरे गुनस्तान में हो उपचार से तीसरे गुनस्तान में भी कह सकेंगे उपचार से क्यों बोला क्योंकि क्योंकि वो मिश्रपना तीसरे में पाए जाता है सम्मेक मिथ्य मिश्रपना इसलिए उपचार से कहना हो तो कहो तुम बैठा करो भया मैं भूल जाता हूँ तुम छुड़ गए ने तुमारे पीछे मेरा ध्यान थोड़ी रहते तुम लोगों की तरफ तुम बैठा करो फटा फट उसमें को आदर आदर की बात कहा आई बहुत ही आदर करते हो तुम लोग इतना आदर मत क्या करो कुमती कुशुरुत कौवदी और उपचर से तिसरे में भी ले लो हाला कि तिसरे में मिश रहे हैं अभी मती शुरुत अवदी मन पर रहे किसमें लगाएंगे मती शुरुत लगेगा बोलो अक्षद मती शुरुत ग्यान किसमें लगेगा मती शुरुत ग्यान चौते गुनस्थान से सम्यक तो हो गया तो ग्यान सम्यक हो गया चौते गुनस्थान से लेकर बारवे गुनस्थान तक सम्यक ग्यान चलता है तो मत्य और सुर्ट तो कंपनसरी चलेगा आउधियो और मनपरे ऑप्शनल है भजनिया है हो भी सकते है नहीं भी हो सकते क्या बोला अवदियों और मनपरेग्यान भजनिया है हो भी सकते है नहीं भी हो सकते है लेकिन मती सुरुत तो होएगा ही होएगा चोटे से बारवे तक ठीक है बोलो बैटिया अपन अपन चर्चा करनी है जलमल अगर दोश की जब ख्षायब शमिक सम्मेक्तों का प्रकरण चलेगा न तब आप पूछना लगबग चलेगा परसो ओके ए भाई अमन ख्षायब शमिक सम्मेक्तों का प्रकरण चलेगा तब यह प्रशन पूछना तो मैं बता हूँगा चलमल अगड़ दोश, चलो आप भी बता दे रहा हूँ, चलमल अगड़ दोश, क्षाईब शमिक सम्मिक्तु में होते है, क्षाईब शमिक ग्यान में नहीं, वो तो सम्मिक्तु के दोश है, ग्यान कर नहीं, ओके, चलो आगे, कहा तक आए, एक बिंदु रहा था आपना कोई अवधी ज्यान चोथे गुनस्तान से लेकर बारवे गुनस्तान तक रह सकता है आगे बोलो मनपर्य ज्यान छटवे गुनस्तान से लेकर बारवे तक रहता है क्योंकि मात्र भावलिंगी संतों को ही होता है ठीक है? अब बोलो बोलिये कौन उत्तर देगा इनका भजनिय है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है आप्शनल है मती शुरुत तो कंपल सरी है बोले तिर्थंकर के जीव को मुनिय आवस्ता लेने के बाद अंतरमुर्द का कलिमन ने बोला न मुनिय आवस्ता मतलब आंतरमुर्द बाद उनको मुन परेग्यान होगा ही होगा ये कुछ नियम ही है ठीक है चलो अभी हमने उनस्ताना पे शबी चर्चा की है अभी हमें किस की चर्चा करनी है दर्शन की चर्चा करेंगे ठीक है कल ओमनो